नमस्कार, welcome you all to Brainstorm Ed. मैं हूं रुपेश कुमार मिश्रा और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में मैं क्या बात करने वाला हूं इसका एसेंस मैं पहले बता देता हूं आप लोगों को। देखिए, LNMU Lalit Narayan Mithila university द्वारा ऑफिशियली आप लोगों का प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन का डेट डिक्लेयर कर दिया गया है। अब आप पूछोगे किन के लिए डिक्लेयर किया गया है भाई, तो ये किया गया है आप लोगों का डिग्री वन के लिए। तो डिग्री वन का, डिग्री वन के लिए जो अभी एग्जामिनेशन दे रहे हैं उनका एग्जामिनेशन का डेट जो है कब से दिया गया, अप्रॉक्स मेरे हिसाब से ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ ये नवंबर से, twenty ninth November two zero two zero two two. अब आप लोगों का कमेंट आ रहा था कि प्रैक्टिकल परीक्षा में कॉपी कैसे लिखें, तो इस पर मैंने वीडियोस बनाया हुआ था। जो पार्ट थ्री वाले बच्चे हैं उनको मदद मिला होगा, उनको हेल्प हुआ होगा उससे। और इसमें हम बात करेंगे कि पार्ट वन में कैसे आप लोगों को कॉपी लिखना है, फिफ्टी मार्क्स में आप फोर्टी फाइव कैसे स्कोर कर सकते हो, कॉपी प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए, हर एक पॉइंट को मैं क्लियर करूंगा। आपका जो भी डाउट है ना मन में वो सब क्लियर हो जाएगा आपका इसी वीडियो में। इसलिए मैंने सोचा पहले ही बता दूं कि ये वीडियो किस टॉपिक पर होने वाला है। आप लोगों के पास मात्र अभी आठ से दस दिनों का समय है, इसी दौरान आपको प्रैक्टिकल के लिए कुछ आवश्यक चीज़ें हैं वो पहले से करके रखना पड़ेगा। आप परीक्षा भी दे रहे हो और फिर प्रैक्टिकल का भी आपको तैयारी करना है, दोनों आपको साथ में लेके चलना होगा, तभी आप फिफ्टी में फोर्टी फाइव के आसपास स्कोर कर सकते हो। अदरवाइज आप देखते हैं कि एवरेज मार्किंग में थर्टी और थर्टी फाइव के रेंज में रहता है, ये आपको अच्छे से पता है। तो देखिए, सबसे पहली बात है कि वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले हर एक वीडियो में मैं यही बोलता हूं, चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन है उसे भी हिट करके रखें। आप जानते हैं कि यूट्यूब के एल्गोरिदम में चैनल को लाने के लिए लगातार आप लोगों के सपोर्ट का आवश्यकता है, इसलिए आप एक छोटा सा उपकार करें अपने भाई पे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें और साथ में अपने कलीग्स को भेजें ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख के, कहने का मतलब प्रैक्टिकल को लेके जो उनका क्वेश्चन रहता है प्रैक्टिकल कैसे करना है वो वो लोग देख के सेटिस्फेक्शन अपना प्राप्त कर सकें। चलिए बिना समय को वेस्ट किए हुए लेट मी प्रोसीड। देखिए, सबसे पहली बात है कि कॉपी आप लोगों को प्रैक्टिकल के लिए एक कॉपी लेना पड़ेगा। ये कॉपी का क्या इंपॉर्टेंस है ये मैं समझा रहा हूँ। देखो, किसी स्टेशनरी पे चले जाओगे कुछ इस तरह का आपको कॉपी मिल जाएगा। जिस भी सब्जेक्ट के आप हैं, फिजिक्स के हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में आपका जूलॉजी हो गया, बोटनी हो गया, या आर्ट्स में जिस भी सब्जेक्ट का होता है, उसका प्रैक्टिकल का एक कॉपी स्टेशनरी के शॉप से थोड़ा अच्छा वाला कॉपी लोगे, क्योंकि ये सब मैटर करता है, थोड़ा अच्छा से शो करना, अच्छे हैंडराइटिंग में लिखना। भले ही वो प्रैक्टिकल के जो एग्जामिनर होते हैं वो उसको चेक करे ना करे, लेकिन ये आपका उत्तरदायित्व है कि कॉपी को आप अच्छे तरह से सबमिट करो। बहुत छात्र <coughs> एक्सक्यूज़ मी, बहुत सारे छात्र ऐसा करते हैं कि कॉपी जो जैसे मान लो पिछले साल जो प्रैक्टिकल हुआ होगा कॉलेज पे वो कॉपी रहता है, पचास साठ रुपया सत्तर रुपया के आसपास दे करके वो कॉपी वो खरीद लेते हैं और उसी कॉपी को दोबारा सबमिट कर देते हैं रजिस्ट्रेशन रोल नंबर लिख के। तो आपको ऐसा नहीं करना है। हो सकता है एग्जामिनर आप लोगों को कहने का मतलब पूरे तरह से स्ट्रिंजेंट हो जाए तो फिर आपको परेशानी होगी, इसलिए पहले से आप लोग सतर्क रहे, be alert before any incident occur, ठीक है ना जी। तो ये है कि एक कॉपी आपको लेना है, इसका प्राइस आपको 50 से 70 रुपीज़ के आसपास पड़ जाएगा। सबसे पहली बात है प्रैक्टिकल कितने मार्क्स का होता है, तो देखिए 50 मार्क्स का होगा टू पेपर में, फिजिक्स केमिस्ट्री पचास मार्क्स का होता है आपका, फिजिक्स वाले का, केमिस्ट्री वाले का, जूलॉजी वाले का और बॉटनी वाले का, दो पेपर में, ठीक है। और 200 का आपको पता है जो टोटल थ्योरी और, और प्रैक्टिकल को इंक्लूड करके होता है, और 150 का हमारा रिटन एग्जामिनेशन। खैर ये सब तो बहुत अच्छे तरीके से हर एक स्टूडेंट को पता ही होगा, लेकिन मेरा काम है आप लोगों को एक बार बता देना। तो कॉपी आप ले लोगे और इस कॉपी में आपको कैसे परफॉर्मेंस करना है, क्या लिखना है, सेंटर आप लोग का कहाँ पे होगा ये बता देता हूँ। देखो सेंटर आप लोग का होम सेंटर दिया गया है, जैसा कि मैंने अधिसूचना देखा है, तो होम सेंटर आप लोग का होगा, मतलब आपका जो कॉलेज है वहीं पर आप लोगों का परीक्षा होने वाला है, ठीक है। तो कॉलेज में आपका थोड़ा पहचान भी रहना जरूरी है, ये भी मैटर करता है एग्जामिनेशन में, खासकर बिहार में ऐसा कहा जाता है। तो मान लीजिए आपका सेंटर होने वाला है तो उसमें भी आपको कॉपी सबमिट करना पड़ेगा, चाहे वो सेंटर हो, होम सेंटर हो, चाहे सेंटर हो, कॉपी तो सबमिट करना है, ठीक है जी। तो कॉपी का प्रेजेंटेशन कुछ इस तरह से होगा कि आपको कौन से क्वेश्चंस लिखने हैं और वो आपको कहाँ से मिलेगा। तो देखिए इसके लिए आप क्या करिएगा, एक स्पेसिमेन के तौर पर एक कॉपी आप ले लोगे। कहाँ से? स्पेसिमेन के तौर पर आप अपने कॉलेज में जाओगे और वहाँ देखोगे जो उससे पहले वाले बच्चों ने, मतलब जैसे पिछले साल या उससे पहले वर्ष में जो फिजिक्स या केमिस्ट्री या जिस विषय के आप हो उसका कॉपी दिया होगा, वो लेके आप आ जाना और लगभग उसका सात छः छः सात एक्सपेरिमेंट आपको लिखना है। ये कॉपी देने से आपको ये फ़ायदा है, क्यों मैं बार बार जोड़ देता हूँ, पाँच मार्क्स आपको कॉपी देने से मिलता है। कॉपी जो नहीं देगा उसका पचास में से पाँच आप पहले माइनस कर दो और ये आपका हो जाता है फोर्टी फाइव। आपको फिर फोर्टी फाइव में थर्टी के आसपास मिलता है। जो लोग कॉपी दे रहे हैं उनको कितना मिल जाएगा, चालीस प्लस। ये एक स्कोर का रेंज है, एवरेज मार्किंग होता है थर्टी टू थर्टी फाइव, ठीक है। तो कॉपी सबमिट करोगे। अब मैं बता रहा हूं कि कॉपी में क्या लिखोगे और आपको सेंटर पर क्या, मतलब अपने कॉलेज में जब परीक्षा होगा वहां पे क्या पूछा जाएगा, वाइवा किस तरह से होगा और वाइवा के लिए क्या तैयार करना है आप लोगों को, तो वीडियो में आप लोग ये आगे देखिएगा। सबसे पहली बात है, ये देखो कुछ स्पेसिमेन आपको इस तरह से कॉपी जब आप मार्केट में खरीदोगे तो इस तरह से आपको इंडेक्स दिखेगा। ओपन करोगे जब फर्स्ट पेज को, नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट आपको मिलेगा, सीरियल नंबर मिलेगा, पेज नंबर मिलेगा, date of experiment, date of submission and remarks. ये रिमार्क्स दिया जाता है एग्जामिनर के द्वारा, तो you don't have to fill this, ठीक है। तो इससे आपको कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे आप सबसे पहले कॉपी तो आप कॉलेज से ले लोगे और वही एक्सपेरिमेंट आप यहाँ पर टू कॉपी लिख दोगे। और मान लो अगर कोई चाहते हैं ऐसा कि मार्केट से प्रैक्टिकल का किताब खरीद के फिर उसको लिखें, तो आप मार्केट से बुक ले लो, या फिर आप देख लो गूगल पे अगर इसका पीडीएफ है फिजिक्स का फर्स्ट ईयर का, उसको डाउनलोड करके फिर आपको जैसे आ, उस बुक में देखोगे कि एक्सपेरिमेंट लिखा होगा टू डिटरमिन रेसिस्टेंस, इसी तरह से क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये आपको पूरा लिख देना है, ये क्वेश्चन नहीं है, I am just giving you an example और आपको उस तरह से काम करना है। तो इसमें आपको एक्सपेरिमेंट लिखना है नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट वाले सेक्शन में, और उसके बाद पेज नंबर कहाँ से कहाँ तक ये एक्सपेरिमेंट आपका हुआ है। मान लीजिए आपका एक से लेके पाँच पेज तक ये एक्सपेरिमेंट है, तो यहाँ पे पेज नंबर वन टू फाइव। अब है किस डेट को आपने ये एक्सपेरिमेंट करा है। खैर देखो इतना फॉर्मेलिटी के लिए सिर्फ करना है, उतना चेक नहीं किया जाता है, लेकिन फिर भी कोई कसर आप क्यों छोड़ोगे। तो डेट ऑफ एक्सपेरिमेंट आप यहाँ लिखोगे, डेट ऑफ सबमिशन किस डेट को आप सबमिट कर रहे हो, और ये एग्जामिनर के द्वारा रिमार्क दिया जाता है इस पर। इसी तरह देखो जैसे छः सात एक्सपेरिमेंट इस बच्चे ने भी लिखा है, एक एग्जाम्पल के लिए मैंने कॉपी आपको दिखा दिया। उसके बाद आप लोग क्या करोगे, देखो यहाँ पर एक पेज मिलेगा आपको, ये साइड वाला पेज रहेगा। जैसे मान लीजिए ये कॉपी है हमारा, एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, ये हो गया हमारा कॉपी। तो ये जो लेफ्ट साइड वाला पेज होता है ना, ये वाला इस साइड में आपको लिखना है, डायग्राम वगैरह बनाना है, जो भी डायग्राम उसमें मेंशन होगा वो डायग्राम आप सिर्फ वाइट पेज में बनाना। और उसके बाद आता है अंडरलाइन वाला, ये अंडरलाइन, इसमें आपको उसका थ्योरी, एम हो, प्रोसीजर हो और बाकी ऑब्जर्वेशन होता है, ये सब आपको उस लाइन वाले में लिखना है, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया आप लोगों को कॉपी के लिए। अब सेंटर पे आप लोगों का देखिए क्या होगा, आपका वहाँ पे ग्रीन बोर्ड रहता है, उस पर दो एक्सपेरिमेंट लिख दिया जाता है प्रोफेसर के द्वारा। उस दो एक्सपेरिमेंट को आपको देख के लिखना है किताब से ही। तो बुक आप रखो या गूगल खोल के उसको आपको दो एक्सपेरिमेंट बना के कॉपी दे देना है। साथ में आपको वहाँ पर रोल नंबर ध्यान से भरना है, ये बहुत मैटर करता है, रिजल्ट पेंडिंग ना हो इसके लिए। Roll number, answer IDR number, उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, उसके बाद जो है सो आपका कॉलेज कोड, उसके बाद आपका सेंटर कोड, ये सब अच्छे तरीके से फिल करना है, डेट भर देना है और साइन वहाँ पे ध्यान से कर दोगे जो आपका सिग्नेचर होगा, ठीक है। उसके बाद अब क्या करना है, फिर बात करना है वो मैं वाइवा के बारे में। यहाँ तक तो समझ आ गया, अब है कि वाइवा में क्या होगा। तो देखो वाइवा के लिए आप लोग क्या करोगे, वाइवा में कहने का मतलब है बेसिक्स क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे आप डिग्री वन का एग्जाम दे रहे हो तो इसमें जितना भी बेसिक्स क्वेश्चन है, जैसे मान लो आपको ये भी पूछ सकता है कि न्यूटन का फर्स्ट लॉ बताओ, तो आप बोलोगे ये तो एलेवेंथ ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट है, डजेंट मैटर, फिजिक्स में कुछ भी पूछा जा सकता है। अब ईएमएफ के बारे में आपको पूछ देगा, या मान लो आपको गॉस लॉ के बारे में पूछ देगा। ये एक फिजिक्स का एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। इसी तरह केमिस्ट्री में भी आप सोच लो, एक बेसिक बेसिक छोटा सा क्वेश्चन जो शॉर्ट टाइप का क्वेश्चन आप लोग पढ़ते हो, उसी के भीतर से आपका वाइवा बनता है। ये लॉन्ग नहीं आपको बोलेगा कि किसी क्वेश्चन को दे देगा आप मैथमेटिकली या उसको इलेबरेट करो आप, या उसका पूरा थ्योरी एसेंस बताओ, नहीं, आपको डायरेक्टली कोई फार्मूला पूछ दिया जाएगा। मान लो सपोज करते हैं पूछ दिया जाएगा वेक्टर स्केलर पोटेंशियल में किस फॉर्मूले का यूज होता है, या मान लो आपको पूछ दिया, पूछ देगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का क्या इक्वेशन है, इस तरह से वाइवा में आपको लिया जाता है और वाइवा अगर आप देते हो तो वहाँ से आपको फ़ायदा मिलता है फाइव मार्क्स का। वाइवा नहीं दोगे और कॉपी नहीं दोगे तो आप फिफ्टी में माइनस कर दो टेन मार्क्स, तो फोर्टी पे आपका मार्किंग होगा और इसमें आपको ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा नहीं मिलेगा आउट ऑफ फिफ्टी। हर एक हिसाब में क्लियर आपको बता दे रहा हूँ। तो कॉपी देखना है आपको किस तरह से रहेगा, इस तरह से। ये देखो एग्जाम्पल के लिए मैंने बताया, ये देखो हमारा हो गया लेफ्ट वाला side, this is your left side and that is your, ये हो गया हमारा राइट वाला साइड। इस वाले साइड में आप क्या लिखोगे, यू विल राइट थ्योरी, और इस वाले साइड में आप क्या बनाओगे, यहाँ पे आप बनाओगे और डायग्राम, ओनली डायग्राम। ठीक है, एक मैंने प्रेजेंटेशन के लिए आप लोगों को कॉपी दिखा दिया कि कुछ इस तरह से आप लोग का रहेगा। इसमें तो अंडरलाइन रहता है, ये पूरा ब्लैंक है। ठीक है जी। उसके बाद जो है आप लोगों को जो आपको कॉपी जो आप सबमिट करोगे, मतलब स्टेशनरी से खरीद के, और जो आप एक्सपेरिमेंट लिख के सबमिट करोगे, उसमें आपको सबसे फ्रंट पेज पर, कहने का मतलब जस्ट ये जो आपको क्लासमेट दिख रहा है, इसके नेक्स्ट पेज को जब आप कहने का मतलब पलटते हो, जब आप पलटोगे तो पहले ही पेज पर आपको राइट साइड से आपको लिखना है, क्या आपको लिखना पड़ेगा, let me write it here, registration number, उसके बाद आपका यूनिवर्सिटी का रोल नंबर, उसके बाद आपका कॉलेज का रोल नंबर, उसके बाद आपका आंसर आईडीआर नंबर और college code, answer IDR number, उसके बाद college code and centre code. Centre code, ये सब कुछ आपके एडमिट कार्ड पर मेंशन किया गया होगा। ऐसा नहीं है कुछ कहीं से आपको एक्स्ट्रा देखने का कोई आवश्यकता नहीं है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि हर एक पॉइंट आज के वीडियो में मैंने जो प्रैक्टिकल के रिगार्डिंग बताया है वो आपके समझ में आ गया होगा। हर एक कॉन्सेप्ट यहाँ से क्लियर होना चाहिए। बहुत सारा वीडियो मैंने ऑलरेडी इससे पहले प्रैक्टिकल पर बनाया है। आप चाहो तो आपको अगर कोई शंका है, फिर भी कोई संशय है तो जाके वीडियो आप देख सकते हो, आपका पूरा संशय वहाँ से दूर हो जाएगा। आप लोग को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, please tell me in the comment box. Video को एंड करने से पहले बता दूं कि टेलीग्राम ग्रुप का भी आप लोग ज्वाइन कर लें, मैंने पहले नहीं बताया है। साथ में इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां आप अपने जेन्युइन डाउट्स को पूछ सकते हैं, जिसका जवाब देने का मैं अपने तरफ से पूरा प्रयास करूंगा। अब इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलेंगे हम लोग बहुत जल्द। तब तक के लिए good bye, take care, thank you all.